नमस्कार दोस्तों, GYAN vishesh चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। हमारा देश भारतवर्ष अनेक विविध जड़ी बूटियों से भरा हुआ है। भारतवर्ष में अनेक प्रकार की चमत्कारिक और दुर्लभ जड़ी बूटियाँ पाई जाती है, जिसकी ज़्यादातर लोगों को पहचान नहीं होती या इसके गुणों को नहीं जानते। दोस्तों, आम को तो सब लोग खाते हैं। आम सभी लोगों का एक पसंदीदा और मीठा फल होता है। इसे बच्चे, बड़े और बूढ़े बड़े प्यार से खाते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि फलों का राजा आम स्वास्थ्य गुणों का खजाना होता है। लेकिन क्या आपने आम की पत्तियों के बारे में जाना है कभी? नहीं ना? तो आज की वीडियो पूरा देखें। आम की पत्तियां औषधीय गुणों का खजाना होती है। आम एक बेहद और स्वादिष्ट मीठा फल होता है, लेकिन ये आपको बारह मास नहीं मिल सकता। लेकिन आम की पत्तियां एक ऐसी चीज़ है जो आपको बारह महीना मिल सकती है। आम की पत्तियां औषधीय गुणों का खजाना होती है। इसमें औषधीय गुण कुट कुट कर भरे होते हैं। तो दोस्तों, आइए हम आज सभी जानते हैं कि आम की पत्तियां किन किन बीमारियों में उपयोग में ली जाती है। इन पत्तियों में विटामिन ए, बी और सी होता है तथा अन्य प्रकार के पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में होते हैं। इसके अतिरिक्त इन पत्तियों में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। ज़्यादातर आम की पत्तियों का उपयोग पूजा पाठ और धार्मिक कार्यों में किया जाता है, लेकिन ये कई प्रकार की बीमारियों को भी दूर करने में सक्षम होते हैं। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि लाइक करने के कोई हमें पैसे नहीं मिलते। आपके लाइक करने से हमारे वीडियो का मोटिवेशन आपको जाता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे दबाने के बाद ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड होती है तो इसकी नोटिफिकेशन आपको एक सेकंड के अंदर मिल सके। आम की पत्तियों का सबसे बड़ा फायदा होता है Diabetes की बीमारी में। आम की कोमल पत्तियों में कैंथोटाइनाइटिस नाम का एक टेनिन होता है जो शुरुआती मधुमेह को दूर करने में कारगर होता है। आम की पत्तियों को साव में सुखाकर पाउडर बनाकर एक बोतल में भरकर रख ले। अब इनमें से एक एक चम्मच सुबह शाम पानी के साथ सेवन करें या फिर आम की दस पत्तियों को लेकर साव में सुखाए और आधा लीटर पानी में पकाए। जब एक चौथाई शेष रहे तब ठंडा होने के बाद छान कर सुबह शाम पिलाए। ऐसा करने से Diabetes पूरी तरह कंट्रोल में रहता है। आम की पत्तियों के पाउडर को दो से पाँच ग्राम की मात्रा में गुनगुने पानी के साथ पीते रहने से मधुमेह नियंत्रण में रहता है। इसके अलावा आम की पत्तियां उच्च रक्तचाप को नियंत्रण में रखने का भी एक बेहतरीन इलाज है। इसके लिए आम की दस पत्तियों को लेकर साफ करके पानी में उबालकर चौथाई शेष रहने पर सुबह शाम पिए। इससे blood pressure कंट्रोल में रहता है। दांतों में दर्द हो, मसूड़ों से खून आ रहा हो तो आम के पके हुए पत्तों को सुखाकर पाउडर बनाए। इसके साथ फिटकरी और काला नमक मिलाकर मंजन करने से हिलते हुए दांत मजबूत बनते हैं और खून आना बंद हो जाता है। ये पत्ते बेचैनी और चिंता को दूर करने में भी सहायक होते हैं। बढ़ती हुई चिंता से छुटकारा पाने के लिए आम की पत्तियां एक घरेलू बेहतरीन इलाज है। आम के पत्तों को पानी में उबालकर चाय बनाकर लगभग दो से तीन गिलास नहाते वक्त पानी में मिला दे और इसे नहाने से शरीर में स्फूर्ति और ऊर्जा बढ़ जाती है। आम की पत्तियों के पाउडर का रोजाना सेवन करने से पेशाब में होने वाली जलन मिटती है तथा पेशाब में रुकावट दूर होती है और मूत्र खुलकर आता है। इसके साथ ही आम की पत्तियों का साव में सुखाए हुए पाउडर का नित्य सेवन करने से गुर्दे की और पित्त की पथरी को दूर करने में सहायता मिलती है। इसके अतिरिक्त रात में एक गिलास पानी में आम के सूखे हुए पत्तियों के पाउडर को मिला दे। सुबह उस पानी को पीने से पथरी टूटकर निकल जाती है। आम की पत्तियां खांसी को दूर करने का जबरदस्त और देसी इलाज है। इसके लिए आठ से दस आम की पत्तियों को पानी में उबालकर एक चौथाई शेष रहने पर ठंडा होने के बाद छानकर शहद मिलाकर रोजाना पिए। इससे सर्दी, खांसी और दमा में जल्दी ही फायदा महसूस होता है। साया में सुखाए हुए पत्तों के पाउडर को पानी के साथ रोजाना पीने से खूनी पेचिश में भी जबरदस्त फायदा होता है। अगर किसी का गला बैठ गया हो, गले में खराबी हो, आवाज़ ठीक ना हो तो आम की पत्तियों को पानी में उबालकर गुनगुने पानी से गरारा करें। दिन में दो से तीन बार ऐसा करने से आवाज़ खुल जाती है। कान में दर्द होने पर भी आम की पत्तियां घरेलू इलाज है। आम की कोमल पत्तियों का रस निकालकर चार से पाँच बूंदे कान में डालने से कान का दर्द ठीक हो जाता है। शरीर के जले हुए हिस्से पर आम की पत्तियों के पाउडर की राख छिड़कने से जल्दी ही जलन खत्म होती है और घाव भी जल्दी भरने लगता है। इसके साथ ही अगर हिचकी की समस्या है तो आम की पत्तियों को जलाए और इसका धुआं कुछ देर तक लेने से हिचकी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, सुना आपने कि आम के साथ साथ आम की पत्तियां भी कितनी फायदेमंद होती है। कई प्रकार की बीमारियों में आप आम की पत्तियों की मदद से घरेलू इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।